जैमत अदी, स्री सिवाय, नमस्तु भ्यम हरहरमादेव गुप्त नवरात्रियां चल रही हैं, आप सभी जानते हैं यह नवरात्री अपने आप में खास है गुरुदेव ने अपनी कई कथाओं के द्वारा हम सभी को घर करहस्ती और हमारे जो ब्रत पूजा पाठ है, उनको सफल बनाने के भी कई उपाय और जानकारियां दी हैं इस वीडियो में वही जानेंगे, अगर आप सभी भी गुप्त नवरात्रियों के ब्रत कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, कोई भी उपाय कर रहे हैं तो इन बातों का ध्यान रखे, आपके जीवन में बहुत उन्नती होगी और मातारानी की कृपा घर परिवार पर बनी रहेगी तो सबसे पहले सुरू करते हैं, पहला जो कार है, भले ही आप नवरात्री के न कर रहे हैं कोई दिक्कत की बाद नहीं है, कोई उपाय त्यारी कर रहे हैं, तो तुरंत इन उपायों को सभी को बता दे, प्रतिक विक्ति को महलाओं की आदत होती है, इनका नाम ही होता है गुप्त नवरात्री, अर्थाद गुप्त तरह से कोई कारी किया जाता है, तो आप सभी को इ की आउशकता नहीं है, गुप्त रहकर ही जब कोई कारी किया जाता है, कोई उपाय किया जाता है, कोई मंत्र साधना की जाती है, तभी वह फलित होती है, ऐसा स्थास्त्रों में वर्णन है, स्वयम माता पार्वती से भागवान शिव एक बार की बात है, जब इस चर्चा को करते हुए गुरुजी कहते हैं, वह कहते हैं कि महला को हमेशा धन की बात और अपने संतान की बात, अपने परिवार की बात बाहर कभी नहीं बतानी चाहिए, जब आप कोई मंत्र जाप कर रहे हैं, कोई पूजा इत्यादी पाठ इत्यादी कर रहे हैं, अगर आप उसे लो आपकी हसी उड़ाते हैं देखिए इसको तो बहुत अधीक विश्वास था अपने मातारानी पर देखिए इसको तो बहुत अधीक विश्वास था अपने भगवान से उपर देखिए इसकी कब मनों कामना पूरी होगी आप भक्ति के रहा से डगमगाने लगेंगे और जीवन कि कोई भी मत्रजाप या कोई अनभव हो रहे हैं कोई सुभ संकेत मिल रहे हैं तो इस चीज का ध्यान रखें कि आप सभी कहीं न कहीं इन चीजों को गुप्त रखें और अपने तक ही रखें जब कारी हो जाए तो जरूर आप खुशी से सबको बताएं तो बहुत अच्छी बात है कि किसी को वताना भगवान का प्रचार प्रसार करना तो धर्म का कारी है तो आप सभी को पहला ध्यान रखने योग बात यह है तो इंडिन आप सभी दूसरा कार कोई भी कर रहे हैं तो मातारानी का स्रद्धा भावना से करें किसी आडंबर से न करें किसी को बिना मनोकामना के भी साधर और सरल तरीके से माताराणी को मानती है आपके कड़कड में पूरे सरीन्व वितिवान है आप बिना कहें भी उनकी सेवा करते हैं या पूजा करते हैं तो माताराणी आपसे स्वेएम प्रसन हो जाएंगी बहुत अधिक परेशान होने की आवशकत देयर और बीना स्वार्थ करभी, गहीं बार महला Εंक्यां हमेशा मनोती की घुजा करें हमेशा बद्ले के भावन न करते हुए सवयम से अपनी मतलब के सभी को theo सब्हेš प्रदीप मिस्राजी गुरुजी हमारे भी कहते हैं साथी आपने भी पड़ा होगा निर्मल मंजन सो मोह पावा मोह चल चिद्र कपट नभावा कोई भी प्राठना करें कोई भी पूजा पाठ करें तो इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों के लिए कभी गलत न मंगे हमेशा सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राड़ी पश्चन्तु माकस्चित दुख भाग भवितः इस भावना से प्रभ भी काम कर रहे हैं तो जैसे मैंने कहा कि घर में लहसन प्याजित्यादी जो ब्रत कर रहा है उसे तो कोण रूप से परित्याग कर ही देना चाहिए घर पर कोई भिक्षुक आता है हो सकता है मातारानी किस रूप में आपकी परिक्षा ले रही हो कुछ भी आप जितना बन सके उन्हें देने का प्रियास करें साति इन दिनों जितना संभव हो मान साहर और साति प्याय लहसा नित्यादी से दूर रहें तो खाफी उत्तम होगा प्रभु की भक्ती की तरफ आप अग्रसर हैं और इन छोटी छोटी चीजों का ध्यान रखें और साति मातारानी की पूजा करें हैं तो काले नीले रंग का चुनाओं न करें लाल पीले वस्त्रों का चुनाओं करें तो 30 रेश्टों होगा इस तरह से कोई भी कारे करते हैं तो भावना सच्ची रखिएगा छोटे-छोटे सी सापसफाई कहने का अर्थ है मातारानी के सामने जब सामके समय दीपक लग नहा नहीं सकते तो कुल्ला कर लीजे जल की छीटे अपने उपर डालते हुए मातारानी की पूजा को संपन कीजिए देखिएगा आपके जीवन में स्वैम ही परिवर्तन होता चला जाएगा मातारानी मात स्वरूप में हैं आप छोटी सी ही पूजा करेंगी उन्हें मानने हो